नमस्कार साथियों, railway group D, police, NTPC CBT two एवं REET की जो प्रतियोगी परीक्षाएँ हैं, उन प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु बहुत ही महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज है मित्रों, जिसमें हमारा विषय है भौतिक विज्ञान। भौतिक विज्ञान मित्रों, भौतिक विज्ञान से जो Sound ध्वनि का टॉपिक है, उस टॉपिक से टॉप 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों का समावेश किया गया है मित्रों। 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों से गोल्डन टेस्ट सीरीज 24 तैयार की गई है। ध्वनि का दूसरा भाग है मित्रों, एक भाग कल हो चुका है कंप्लीट, आज दूसरा भाग स्टार्ट हो गया है मित्रों। दूसरे भाग का जो पहला क्वेश्चन है उसकी ओर बढ़ते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है वह है प्राश्रव तरंगे, प्रासर्व तरंगे मनुष्य द्वारा, तो इसका जो उत्तर है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो मित्रों। ऑप्शन नंबर दो नहीं सुनी जाती हैं। पराश्रव्य तरंगों के बारे में बताना था, तो जो पराश्रव्य तरंगे होती हैं जिनकी जो हर्टज हैं जो बीस हजार से अधिक होती है, उनकी जो आवृत्ति है वो बीस हजार से अधिक होती हैं, इस कारण हम पराश्रव्य तरंगों को नहीं सुन सकते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो मित्रों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा दो नंबर, वायु में ध्वनि का वेग, वायु में ध्वनि का वेग होता है, तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर एक मित्रों। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। तापमान के बढ़ने से घटता है, तापमान के बढ़ने से घटता है। जो वायु है, वायु में जो ध्वनि का वेग होता है, जैसे ही तापमान बढ़ेगा तो उसका जो वेग है वह घट जाएगा। एक उदाहरण बता देता हूं मित्रों मैं आपको। रात्रि के समय, रात्रि के समय तापमान कम होता है, रात्रि के समय तापमान कम होता है, तो जो वाहन है या अपने आसपास में कोई रेलवे ट्रैक है, तो रेलवे ट्रैक से जो गाड़ी से सीटी की आवाज़ और पटरियों की आवाज़ 10-12 किलोमीटर तक सुनाई पड़ सकती है। लेकिन दिन के समय में जैसे ही तापमान बढ़ता है तो वह ध्वनि का वेग हम तक नहीं पहुंच पाता है। तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर एक, ध्वनि का वेग तापमान के बढ़ने से घट जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा तीन नंबर मित्रों। तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है। ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है मित्रों? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हो जाएगा मित्रों। अनुदैर्ध्य होती है। ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है मित्रों? अनुदैर्ध्य। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा चार नंबर। ध्वनि के वेग का मान सबसे कम इनमें से किसमें होता है मित्रों? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर तीन, गैस में। गैस में सबसे कम होता है वेग का मान। और सर्वाधिक किसमें होता है मित्रों? ठोस में। ठोस में सर्वाधिक होता है और सबसे कम होता है गैस में, सबसे कम, सबसे कम। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा मित्रों हमारा पांच नंबर। पांच नंबर क्वेश्चन देखिए, कीड़ों तथा हानि पहुंचाने वाले जीवों को घर से दूर भगाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है, इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है जो कि कीड़ों और हानि पहुंचाने वाले जीवों को घर से दूर भगाने में प्रयोग किया जाता है मित्रों? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर एक। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, अल्ट्रासोनिक तरंग, अल्ट्रासोनिक तरंग मित्रों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा छह नंबर। बादलों की बिजली की चमक के काफी समय बाद बादलों की गर्जन सुनाई देती है, इसका क्या कारण है? बादल की जो बिजली है उसकी चमक हमें पहले दिखाई पड़ जाती है, लेकिन जो उसकी ध्वनि होती है, आवाज़ होती है, गर्जना होती है, वह बाद में सुनाई देती है। इसका क्या कारण है? तो इसका जो मोस्टली कारण है वह रहेगा मित्रों ऑप्शन नंबर चार। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रकाश की ध्वनि चाल में बहुत अधिक है। प्रकाश की चाल ध्वनि की चाल में बहुत अधिक होती है। प्रकाश तीव्र गति से चलता है और ध्वनि धीरे चलती है, इस कारण हमें चमक पहले दिखाई देती है और उसकी गर्जना बाद में सुनाई पड़ती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा सात नंबर। अनुरणन काल तथा होल के आयतन के बीच संबंध का प्रतिपादन किया, किसने प्रतिपादन किया था मित्रों? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर तीन। ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर हो जाएगा सेबिन द्वारा। सेबिन ने प्रतिपादन किया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा आठ नंबर।
आठ नंबर क्वेश्चन देखिए, निर्वात में ध्वनि तरंगों का संचरण, निर्वात में ध्वनि तरंगों का संचरण के बारे में बताना है तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर दो, निर्वात में नहीं होता है। निर्वात में ध्वनि तरंगों का संचरण नहीं होता है मित्रों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा नौ नंबर। नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, पारा में ध्वनि की चाल कितनी होती है? पारा में ध्वनि की चाल लगभग है। तो मित्रों इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर एक। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। 1450 मीटर प्रति सेकंड, 1450 मीटर प्रति सेकंड होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा दस नंबर। राधे राधे। दस नंबर क्वेश्चन देखिए, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तक तल व ध्वनि स्रोत के बीच न्यूनतम दूरी हो, दूरी होनी चाहिए। तो मित्रों जब भी हम आवाज लगाते हैं तो जैसे ही टकरा कर पुनः हम तक सुनाई दे, इसके लिए कम से कम सत्रह मीटर होना अनिवार्य है। तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर चार। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा करेक्ट आंसर, सत्रह मीटर। सत्रह मीटर की दूरी होना आवश्यक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, विमानों के आंतरिक भागों की सफाई में किसका उपयोग किया जाता है? जो विमान है उसके जो आंतरिक भाग हैं उनकी सफाई में किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर एक। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। परासर्व तरंगे, परासर्व तरंगों का प्रयोग करके विमानों के आंतरिक भागों की सफाई की जाती है मित्रों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा बारह नंबर। बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, ध्वनि का तारतम्य निर्भर करता है, इनमें से किसके ऊपर ध्वनि का जो तारतम्य है वह निर्भर करेगा? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर एक। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आवृत्ति पर। ध्वनि का तारतम्य आवृत्ति पर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा तेरह नंबर। तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, चमगादड़ बाधाओं का पता लगा सकते हैं क्योंकि वे उत्पन्न करते हैं। चमगादड़ कौन सी तरंगे उत्पन्न करता है मित्रों? तो हम, हमारा जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर दो। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। पराश्रव्य ध्वनि तरंगे चमगादड़ अपनी बाधाओं का पता लगाने के लिए पराश्रव्य ध्वनि तरंगे उत्पन्न करती हैं और उनके द्वारा जो सामने बाधाएँ हों उनका जो टकराकर परावर्तन के कारण ही वह पता लगा पाती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा चौदह नंबर। चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, ध्वनि तरंग का अभिलक्षण है। ध्वनि तरंग का अभिलक्षण इनमें से कौन सा है मित्रों? तो इनमें से देखिए आवर्ती, आयाम, वेग या फिर उपरोक्त सभी। तो हमारा जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। आवर्ती भी होती है, आयाम होता है और वेग, तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं। ध्वनि तरंग का अभिलक्षण, लक्षण कौन प्रकट करती है? आवर्ती भी करती है, आयाम भी करता है और वेग, ये तीनों ही सही उत्तर हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, ध्वनि की सर्वाधिक चाल किस माध्यम में है? ध्वनि की जो सर्वाधिक चाल है तीव्र गति से इनमें से किसमें है मित्रों? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर दो। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम में लगभग छह हजार चौवन, छह हजार चौवन मीटर, छह हजार चौवन मीटर के बराबर होती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा सोलह नंबर। अनुदैर्ध्य तरंगे उत्पन्न की जा सकती हैं, इनमें से किसके द्वारा अनुदैर्ध्य तरंग उत्पन्न की जाती हैं? तो मित्रों इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर चार। ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठोस, द्रव और गैस तीनों माध्यम में ही अनुदैर्ध्य तरंगे उत्पन्न की जाती हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा सत्रह नंबर। प्रति सेकंड समय में पूर्ण किए गए दोलनों की संख्या को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर चार। ऑप्शन नंबर चार आवर्ती कहते हैं। करेक्ट आंसर चार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोलनों की संख्या को आवर्ती कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा अट्ठारह नंबर अट्ठारह नंबर क्वेश्चन देखिए, आयाम का मात्रक क्या है? आयाम का मात्रक क्या होता है इनमें से? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर एक। ऑप्शन नंबर एक मीटर होता है मित्रों, मीटर होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिए, सबसे अधिक तीव्रता की ध्वनि उत्पन्न करता है इन जीवों में से कौन सा जीव है जो सबसे ज्यादा तीव्र गति से ध्वनि उत्पन्न करता है? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर चार। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाघ, बाघ सर्वाधिक तीव्रता की ध्वनि उत्पन्न करता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला और अंतिम क्वेश्चन देखिए मित्रों, बीस नंबर। बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, राडार की कार्य प्रणाली निम्न सिद्धांत पर आधारित होती है, इनमें से कौन सा सिद्धांत राडार पर उपयुक्त होता है? तो इसका जो सही उत्तर है वह रहेगा ऑप्शन नंबर दो। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो मित्रों, रेडियो तरंगों का परावर्तन करता है। Vinayak safalta study YouTube channel को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो की लिंक को अपने दोस्तों में अवश्य शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।